जै भोलिनाथ, आप सभी पर भोलिनाथ और दिवी पारवती की करपा बनी रहे, आप सभी के दुखतूर हो और आप सभी की मनुकामनाई पोन हो। सोमवार व्रत में भगवान शिव की पूजा के साथ ही व्रत कथा पढ़ना या सुनना बहुत जरूरी माना गया है। इसलिए आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे सोमवार व्रत की संपुन कथा। अगर कथा अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक चरूर कीजेगा। पौराने कथा के नुसार प्राचीन समय की बात है, एक गाउं में एक साहुकार रहा करता था। साहुकार धनी था, उसके पास अथा धन दौलत थी, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी। साहुकार भगवान शिव को प्रसंड करने के लिए सोमवार को व्रत रखा करता था, और व्रत के दौरान वे विधी पूर्वक भगवान शिव और दिवी पारवती की पुजा और शाम को प्रदोश काल के समय शिवलिंग पर दीपक भी चलाता था। साहुकार की भगती और पूजा अर्चना को देखकर एक दिन माता पारवती ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु ये साहुकार तो आपका परम भगत है, हर सोमवार को विधी विधान से आपकी पूजा करता है, मुझे लगता है कि आपको उसकी मनुकामना अवश्य ही प समय बाद उसे पेड़ मिलता है, ठीक उसी तरह इस संसार में आदमी जैसा भी कर्म करता है, तो उसे उसका फल भी वैसा ही मिलता है, लेकिन माता पारवती ने भोले भंडारी से दुबारा अगरह किया और कहा हेनाथ फिर भी आप इसकी मनुकामना को पूण कर दीजिए, क् ये आपका परम भक्त है, और अगर आप ही अपने भक्तों की इच्छा को पून नहीं करेंगे, तो फिर भला भक्त आपकी पूजा आराधन क्यों करेंगे, माता पारवती के इतना आगरह करने पर भगवान शिव ने कहा, देवी ये धनवान सहुकार है, और इसका कोई भी नहीं है, इसलिए ये सदव चिंतित रहता है, हलंकि इसके भाग कि में किसी संतान का योग नहीं है, परन्तु आपके आगरह करने पर मैं इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान देता हूं, लेकिन इसका पुत्र केवल बारह साल तक ही जीवित रहेगा, मैं इसे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता हूं, फिर एक रात भगवान शिव ने साहुकार को स्वप्न में दर्शन दिये, और कहा कि उसे जल्दी ही पुत्र की प्राप्ति होगी, लेकिन उसका पुत्र दीर घायू नहीं, बलकि केवल बारह वश्च तक ही जीवित रह पाएगा, ये बात सुनकर साहुकार ना तो प्रसन हुआ और ना ही ज़्यादा दुखी हुआ, स्वप्न में सब को जानने के बाद भी साहुकार ने पूजा अर्चन जारी रखी, और कुछ दिनों बाद साहुकार की पत्नी गर्भवती हो गई, और उसने एक सुन्दर बालक को जनम दिया, बालक के ज जब वह बालक 11 वर्ष का हुआ, तो साहुकार की पत्नी ने बालक के विवा की बात साहुकार से कही, लेकिन साहुकार ने इस बात से इंकार कर दिया, और उसे शिक्षा के लिए काशी भेज दिया, साहुकार ने बालक के मामा को बुलाया, और पैसे दे कर उन्हें बालक के स साथ काशी जाने का आदेश दिया साहुकार ने मामा भांजे से कहा कि वह काशी जाते समय रास्ते में यग्य कराते हुए और ब्रहमनों को भोजन कराते हुए जाएं दोनों मामा भांजे ने ऐसा ही किया काशी जाते समय जिस रास्ते से मामा भांजे गुजर रहे थे उसका र के लिए मना कर देगी, इसलिए उसने जब साहुकार के पुत्र को देखा तो उसने सोचा, कि मैं अपने बालक के स्थान पर, तौरण के समय इस बालक को बिठा दूँगा, और दुल्हन के पक्षवालों को पता भी नहीं चलेगा, दुल्हे के पिता ने साहुकार के पूत्र क को इस बात के लिए तयार किया और वह बालक तयार हो गया इस तरह उस बालक ने दुलहे के कपड़े पहन लिए और घोड़ी पर चड़कर तोरण की रस्म को पूरा किया तोरण के बाद जब फेरों की बारी आई तो दुलहे के पिता ने फिर साहुकार के पुत्र से विवह संपन होने के बाद मामा भांजा काशी के लिए प्रस्थान कर गए परंतु सहुकार के पुत्र ने दुलहन के कपड़ों पर लिख दिया कि तुम्हारा विवह तो मुझसे हुआ है लेकिन तुम जिसके साथ विदा किये जाओगी वह एक आँख वाला आदमी है और मैं काशी शिक्षा ग्रहन करने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने ये बात पढ़ी तो उसने राजकुमार के साथ जाने से इंकार कर दिया और अपने पिता से कहा कि ये मेरा पती नहीं है मेरे पती शिक्षा ग्रहन करने काशी गए हुए हैं जब सब जगह ये बात फैल और बालक शिक्षा ग्रहन करने लगा तब मामा ने यग्य करना शुरू कर दिया जब साहुकार का पुत्र 12 वर्ष का हुआ तब एक दिन उसने अपने मामा से कहा कि उसकी तब्य ठीक नहीं है और वह सोने के लिए अंदर जा रहा है सहुकार का पुत्र अंदर सोने के लिए कमरे में गया तो उसकी मृत्ती हो गई थोड़ी देर के बाद जब मामा अंदर पहुँचे तो उन्होंने बालक को मृत अवस्था में देखा और बहुत दुखी हुए परंतु वह रो नहीं सकते थे वरना उनका यग्य अधुरा रह जाता इसलिए मामा वापस आकर यग्य करने लगे और यग्य पूरा करने के बाद और ब्रहामनों को भोजन कराने के बाद मामा अपने मृत भांजे को देखकर विलाब करने लगे ठीक उसी समय उसी मार्ग से भगवान शिव और देवी पार्वती जी जा रहे थे माता पार्वती ने किसी के रोने की करुण आवाज सुनी तो भगवान शिव से कहने लगी कि हे प्रभू कोई मनुश्य रो रहा है चलिए उसके दुख को दूर करते हैं तब भगवान शिव और देवी पार्वती मामा के पास गए और उन्होंने जब मृत बालक को देखा तो हिरान रह गए क्योंकि वह भगवान शिव के आशिरवात से जन्मा साहुकार का पुत्र था माता पार्वती ने कहा हे नात ये तो साहुकार का पुत्र है जिसे आपने केवल 12 वर्ष तक ही जीवन जीने का वर्दान दिया था इसलिए आज 12 वर्ष की आयू पूरी होने पर वह मृत्ति लोग को चला गया देवी पार्वती ने मृत बालक को देखा तो उन्हें दया आ गई और भगवान शिव से हाथ जोड़ कर कहने लगी हे प्रभू आप बस एक बार इस बालक को जीवन दान दे दिजिए वर्ना इसके माता पिता जीते जी मर जाएंगे माता पार्वती के कई बार आग रह करने पर भगवान शिव ने उनकी बात मान ली और उस बालक को जीवन दान दे दिया साहुकार का पुत्र जीवित हो गया और मामा भांजे अपने घर की और प्रस्थान कर गए रास्ते में साहुकार का पुत्र उसी शहर से गुजरा जहां उसका विवाह हुआ था दुलहन के पिता ने बालक को पहचान लिया और मामा भांजी को लेकर महल में आ गए फिर दुलन के पिता ने एक समारह किया और अपनी पुत्री को धूम धाम से साहुकार के पुत्र के साथ भेज दिया उधर जब साहुकार का बालक अपनी पत्नी के साथ घर पहुँचा तो उसके माता पिता अंदर कमरे में बंधो कर बैठे वे थे वो सोच रहे थे कि अगर उनका पुत्र सही सलामत वापस नहीं लोटा तो वो भूख प्यास से अपनी जानते देंगे तब ही बालक के मामा ने कमरे के बाहर आकर उन्हीं बताया कि उनका पुत्र जीवित और विवाह करके वापस आ गया है सहुकार ने बालक को जीवित देखा तो खुशी से उसका स्वागत किया और सहुकार का परिवार इस प्रकार खुशी-खुशी जीवन बिताने लगा ये सब भगवान शिव की करपा और सुमवार व्रत का ही प्रभाव था कि सहुकार का पुत्र अलपायू होने के बाद भी दिरगायू को प्राप्थ हुआ इस प्रकार जो भी भक्त सचे मन से भगवान शिव की पूजा करके आज के दिन इस कथा को पढ़ता है अत्वा सुनता है और दूसरों को सुनाता है भगवान शिव उनके सभी दुख दूर करते हैं उनकी सभी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं कथा समाप्त प्रेम से बोलिए भगवान शिव की जय देवी पार्वती की जय